नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Roshan Sah Studypoint पे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 11th class history का जो सेकंड चैप्टर है, जिसका नाम है lekhan kala aur shehri jeevan। इस चैप्टर के हम मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं। लगभग 40 एमसीक्यू क्वेश्चन है इसमें, और ये सभी एमसीक्यू क्वेश्चन मैंने क्वेश्चन बैंक से लिए हैं। इसके अलावा इस चैप्टर के ऊपर मैं ऑलरेडी दो वीडियो डाल चुका हूं, जिसमें आप लोगों को मैंने 40 एमसीक्यू क्वेश्चन समझा चुका हूँ। इसके अलावा चैप्टर की वीडियोस, हिस्ट्री 11th class के जितनी भी चैप्टर की वीडियोस है सभी अपलोड हो चुकी है, जिसमें हर एक चैप्टर को मैंने चार पार्ट में आपको समझा रखा है और हर एक पार्ट आपको एनिमेशन वीडियो के माध्यम से मिलेगा। एनिमेशन वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हर एक चैप्टर को मैंने बहुत ही सरल और स्पष्ट भाषा में समझा दिया है। तो आप लोगों ने अगर वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो को जरूर देख ले। और इसके अलावा सभी वीडियो का एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, उसका प्लेलिस्ट का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाके आप सभी वीडियो को बारी बारी से देख ले और इस प्लेलिस्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं, हम क्वेश्चन को समझना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है, मेसोपोटामिया शब्द की उत्पत्ति हुई। आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि मेसोपोटामिया शब्द की उत्पत्ति कौन सी भाषा के शब्द से हुई है। तो मेसोपोटामिया शब्द की जो उत्पत्ति है वो यूनानी भाषा के शब्द से हुई है। बहुत आसान क्वेश्चन था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है कि जो बेबीलोन है, बेबीलोन मेसोपोटामिया का महत्वपूर्ण शहर बन गया। आपको डेट बताना है जिस समय काल में जो बेबीलोन है वो एक तरीके से मेसोपोटामिया का प्रमुख शहर बन गया। तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, 2000 ईसा पूर्व के आसपास बेबीलोन जो है वो मेसोपोटामिया का एक प्रमुख शहर बन गया था। इसके अलावा 2000 ईसा पूर्व की हम बात करें तो एक और चीज़ आप याद रखें, 2000 ईसा पूर्व के आसपास ही क्या हुआ था, जो मारी नगर है, ठीक है ना, मारी नगर भी 2000 ईसा पूर्व के आसपास ही एक शाही राजधानी के रूप में उभर के सामने आया था। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर पूछा जाए कि महत्वपूर्ण नगर कौन बना तो बेबीलोन है, लेकिन शाही राजधानी कौन था तो वो मारी ही नगर था। मारी नगर की हम बात करते हैं वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, 1400 ईसा पूर्व आरामाइक भाषा मिली जुली थी। मतलब जो आरामाइक भाषा की हम बात करते हैं तो आरामाइक भाषा आपको पता है 1400 ईसा पूर्व के आसपास मेसोपोटामिया की भाषा बनी थी, ठीक। अब ये भाषा किससे मिलती जुलती थी ये आपको यहाँ पे बताना है। तो देखिए दोस्तों, आरामाइक भाषा जो है वो एक तरीके से हिब्रू भाषा से मिलती जुलती थी, ठीक, हिब्रू भाषा से मिलती जुलती थी। इसके अलावा यहाँ पे ऑप्शन अक्कदी भाषा भी दे रखा है, सुमेरी भाषा भी दे रखा है। तो देखो मेसोपोटामिया की जो पहली भाषा थी ना, ज्ञात भाषा जिसके बारे में हमें जानकारी है, वो सुमेरी थी सबसे पहली भाषा। उसके बाद अक्कदी और उसके बाद आरामाइक बनी थी, तीन भाषा थी। और आरामाइक भाषा किससे मिलती जुलती थी तो आरामाइक भाषा हिब्रू भाषा से मिलती जुलती थी। उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार।
क्वेश्चन नंबर चार दिया गया है कि मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगरों का निर्माण अर्थात कांस्य युग। आपको यहाँ पे बताना है कि मेसोपोटामिया में जो प्राचीनतम नगरों का निर्माण है वो किस युग में हुआ था। तो मैं बता देना चाहूँगा मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगरों का जो निर्माण है वो कांस्य युग में हुआ था, ठीक है। कांस्य युग जो है एक तरीके से कांसा एक धातु होता है, ठीक। इसके बारे में आपको मैं बता दूं, कांसा एक तरीके से धातु है जो कि तांबे और रागा, रागा यानी कि टीन, तांबे और टीन को मिला के बनाया जाता था। और अधिकांश जो नगर है, मतलब मेसोपोटामिया के जो अधिकांश नगर है वो कांस्य युग में ही, कांस्य युग में ही क्या हुआ था, विकसित हुए थे। और कांस्य युग का जो समय काल है, कांस्य युग का समय काल है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, तीन हज़ार ईसा पूर्व कांस्य युग का समय काल माना जाता है। यानी कि तीन हज़ार ईसा पूर्व के आसपास मेसोपोटामिया में बहुत सारे प्राचीनतम नगरों का विकास होने लग गया था। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, वार वारका शीर्ष तीन हजार ईसा पूर्व में सफ़ेद संगमर संगमरमर को तराश कर बनाया गया था। यह मेसोपोटामिया के किस नगर में पाया गया है? देखिए वारका शीर्ष एक स्त्री की मूर्ति है, ठीक, जो संगमरमर से बनाया गया था। और ये कहाँ से मिला है आपको यहाँ इसमें ये बताना है। आप स्क्रीन पे इस पिक्चर को देख भी सकते हैं, आपके एनसीईआरटी बुक में ये पिक्चर दे रखा है। तो देखिए दोस्तों, ये जो मूर्ति मिली है वो उरुक से मिली थी, यानी कि ऑप्शन ए हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा, उरुक नगर से पाई गई थी। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर छः देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, मेसोपोटामिया की पहली ज्ञात भाषा तथा लिपि थी। आपको यहाँ पे मेसोपोटामिया की पहली ज्ञात भाषा और लिपि के बारे में बताना है, यानी कि ऐसी भाषा और ऐसी लिपि जिसके बारे में हमें ज्ञान है, ठीक है। तो ऑप्शन ए है आरामाइक तथा किलाकार, ये तो नहीं हो सकता भाई। ऑप्शन बी है अक्कदी तथा हेरोग्लिफिक, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन सी है सुमेरियन तथा किलाकार। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर हम सुमेरी बोल दे, जो सुमेरियन भाषा है उसको हम शॉर्ट में सुमेरी भी बोलते हैं, ठीक है ना। सुमेरी बोल दो या सुमेरियन बोल दो, एक ही बात है। तो सुमेरी भाषा जो थी वो सबसे पहले ज्ञात भाषा है मेसोपोटामिया की। और मेसोपोटामिया के लोगों की लिपि की बात करें तो किलाकार लिपि का इस्तेमाल करते थे वो, यानी कि ऑप्शन सी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, उरुक के आरंभिक शासकों में एक था, जो उरुक नगर है उसका आरंभिक शासक कौन था? चार ऑप्शन, तीन ऑप्शन है इसमें, एनमर्कर, नेबोनिडस या फिर सुरबनीपाल। देखिए दोस्तों, उरुक का जो आरंभिक शासक था, पहला शासक था वो एनमर्कर था। आप लोगों ने अगर एनसीईआरटी बुक को पढ़ा होगा तो अरट्टा की जो कहानी है, एनमर्कर और उसके दूध की जो कहानी है, उसमें एनमर्कर के बारे में बता रखा है, जो कि एनमर्कर जो था वो उरुक का पहला शासक था, ठीक। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ।
क्वेश्चन नंबर आठ है, पत्थर के ऐसे शिलापट जिस पर अभिलेख उत्कीर्ण किए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि ऐसे मतलब शिलापट है जिस पे अभिलेख लिखे जाते हैं, उत्कीर्ण किए जाते हैं, खोद के लिखे जाते हैं, उसको हम आ, क्या कहते हैं। तो आपको अभिलेख का मतलब पता होना चाहिए। अभिलेख एक तरीके से ऐसे शब्द है जो किसी पत्थर या किसी चट्टान पे लिखे गए हैं, लेकिन हमें इस क्वेश्चन में बताना है कि ऐसे पत्थर या शिलापट है जिसपे अभिलेख उत्कीर्ण किए जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं। तो उनको हम स्लेट भी कहते हैं, ठीक है। स्लेट पे लिखे जाते थे, बिल्कुल मिट्टी के हो सकते थे या विशेषकर पत्थरों के होते थे ये स्लेट जिसपे अभिलेख उत्कीर्ण किए जाते थे। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, मेसोपोटामिया के समाज में आदर्श माना जाता था। तो परिवार के बारे में अगर ऑप्शन को आप देखो तो यहाँ पे परिवार के बारे में बताना है कि किस परिवार को आदर्श माना जाता था, संयुक्त परिवार को या सिर्फ परिवार को या फिर मूल परिवार को। यहाँ पे मूल के जगह पे आप एकल परिवार की भी बात कर सकते हो, ठीक है ना, एकल परिवार, एकल परिवार की आप बात कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेसोपोटामिया में जो था एक तरीके से एकल परिवार को आदर्श माना जाता था। आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो मूल परिवार शायद ही लिखा है, एकल परिवार लिखा आएगा, ठीक है ना। तो मेसोपोटामिया में क्या था, एकल परिवार का प्रचलन था, मतलब कि माता पिता और बच्चे एक साथ वहाँ पे रहा करते थे। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, मारी के राजा कौन से समुदाय के थे? ठीक है, मारी के राजा का समुदाय क्या था, मतलब किस समुदाय से संबंध रखते थे मारी के राजा? तो मारी के जो राजा थे वो एमोराइट समुदाय के थे, ठीक। एनसीईआरटी बुक को आप लोगों ने अगर रीड किया होगा आपको पता होगा। इसके अलावा वीडियोस में भी मैंने शायद आपको ये चीज़ें बताई होंगी। तो मारी के जो राजा है वो एमोराइट समुदाय के थे। ऑप्शन ये हमारा हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जिम जिमरिलिज्म का विशाल राजमहल स्थित था। मतलब आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि जिरलिज्म का जो एक विशाल महल है वो कहाँ स्थित था। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन ए मारी बताना है, मारी में स्थित था ये राजमहल। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, मेसोपोटामिया के लोग, क्वेश्चन नंबर बारह है, मेसोपोटामिया के लोग ताम तांबे का आयात साइप्रस के एक द्वीप से करते थे जिसका नाम क्या था। तो ये क्वेश्चन भी पिछले जो एमसीक्यू मैंने वीडियो बनाया था उसमें भी ये क्वेश्चन दिया गया था। तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन बी आलासिया, ठीक है, आलासिया से मंगाते थे ये तांबा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह दिया गया है, मेसोपोटामिया के लोग औजार तथा हथियार बनाने के लिए किस धातु का प्रयोग करते थे। देखिए दोस्तों, मैंने जो सैंपल पेपर की वीडियो डाली थी उसमें मैंने तांबा बता दिया था, क्योंकि मेरे को भी पहले लगता था कि भाई तांबा और कांसा एक ही होता है। बट यार मैं आपको बता देना चाहूँगा, मैं आपको समझा देना चाहूँगा कि जो कांसा है ना, कांसे को जो बनाया जाता था ना वो तांबे और रागे को मिला के बनाया जाता था। ये अलग अलग जो कांसा है और जो तांबा है वो अलग अलग धातु है, और रागा भी अलग है। रागा यानी कि टीन होता है, ठीक है ना, टीन को हम रागा भी बोलते हैं। तो कांसे का जो मेसोपोटामिया के जो हथियार थे या औजार थे वो कांसे के बने हुए थे।
कांस्य, कांस्य भी बोल दे तो कांस्य युग सभ्यता भी बोला जाता है। मेसोपोटामिया की सभ्यता को हम कांस्य युग भी सभ्यता बोलते हैं, ठीक है ना। तो एक तरीके से कांसे से बना होता था मेसोपोटामिया के जितने भी हथियार थे, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तांबा या रागा आपको नहीं लगाना है, आपको कांसा लगाना है, ठीक है ना। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अंतिम असीरियाई शासक अशुरबनीपाल ने प्रसिद्ध पुस्तकालय कहाँ स्थापित किया? तो देखिए दोस्तों, अंतिम अगर अशुरबनीपाल की हम बात करें तो अशुरबनीपाल ने क्या किया था, असीरिया का अंतिम शासक था और इसने एक पुस्तकालय यानी कि एक लाइब्रेरी की स्थापना करवाई थी। कहाँ पे? तो निनवे में करवाई थी, निनवे में, ठीक है। ये क्वेश्चन एक तरीके से बॉक्स से पूछा गया। एनसीईआरटी का जो बॉक्स है ना, कुछ बॉक्स इसमें इस एमसीक्यू क्वेश्चन की खास बात क्या है कि अधिकांश क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो बॉक्स जो है, डब्बे जो आपके एनसीईआरटी बुक में दिए होते हैं वहाँ से क्वेश्चन इसमें बने हुए हैं। उसके बाद हम क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह, क्वेश्चन पंद्रह है, स्वतंत्र बेबीलोन का अंतिम शासक था। तो स्वतंत्र बेबीलोन का जो अंतिम शासक था वो नेबोनिडस था, ठीक है। यानी कि ऑप्शन ई यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, नेबोनिडस आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, छह सौ पच्चीस ईसा पूर्व में असीरियाई स्थापत्य से बेबीलोनिया को किसने मुक्त कराया था? तो देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन जो है, ये भी क्वेश्चन आपके बॉक्स से ही पूछा गया है, ठीक है ना। वैसे बॉक्स से क्वेश्चन आने के चांस तो कम ही है, बहुत कम क्वेश्चन आपके बॉक्स से पूछे जाएंगे। ज़्यादातर जो आपके क्वेश्चन होंगे वो एनसीईआरटी का जो लाइन है वहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बट इसका जो सही उत्तर होगा वो है नेबोपोलासर, ठीक है। नेबोपोलासर जो था उसको एक तरीके से उसने क्या किया था, असीरियाई आधिपत्य से बेबीलोनिया को क्या किया था, उन्होंने मुक्त करवाया था। तो ऑप्शन ये यहाँ पे आपका सही उत्तर है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह दिया गया है, आरामाइक भाषा, आरोमाइक लिखा है, वैसे आरामाइक भाषा होना चाहिए। आरामाइक भाषा मेसोपोटामिया में कब बोली जा, जाती थी? यहाँ पे देखिए दोस्तों, कब बनी थी और कब बोली जाने लगी उसमें थोड़ा आपको समझना होगा। जो आरामाइक जो आरामाइक भाषा है वो ये लगभग चौदह सौ ईसा पूर्व की हम बात करते हैं तो चौदह सौ ईसा पूर्व के आसपास क्या हुआ था, ये भाषा बन गई थी। चौदह सौ ईसा पूर्व की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। ईसा पूर्व में भाषा बन गई थी, लेकिन व्यापक रूप से जब बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका जो इस्तेमाल हुआ था वो लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व के आसपास ही जाके इसका इस्तेमाल होने लग गया था, ठीक है। और ये भाषा आपको पता है कौन सी भाषा से मिलती जुलती थी, हिब्रू भाषा से मिलती जुलती थी, जो कि हम पहले ही बात कर चुके हैं इस पर। तो आपका ऑप्शन डी एक हज़ार ईसा पूर्व इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह दिया गया है, मेसोपोटामिया फरात तथा दजला नदी के बीच स्थित वर्तमान समय में हिस्सा है। मतलब जो मेसोपोटामिया है वो वर्तमान समय में किसका हिस्सा है, किस देश का हिस्सा है, ठीक है। तो फरात और दजला नदी के बीच में फला फूला जो शहर है उसको हम मेसोपोटामिया कहते हैं। और इसको हम इस समय किस नाम से जानते हैं, तो इसको हम इस समय इराक के नाम से जानते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये तो, ठीक है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 19 है, मेसोपोटामिया की सभ्यता जानी जाती है। मेसोपोटामिया की सभ्यता को हम क्यों जानते हैं, उसके बारे में हम क्यों पढ़ते हैं, क्यों महत्वपूर्ण माना जाता है इस सभ्यता को? तो ऑप्शन ए है समृद्धि तथा शहरी जीवन के लिए, ऑप्शन बी है विशाल तथा समृद्ध साहित्य के लिए, ऑप्शन सी गणित तथा खगोल विज्ञान के लिए। आपको खगोल विज्ञान का मतलब पता ही होगा, अंतरिक्ष के बारे में जानकारी इनको था, है ना। गणित के भी बहुत सारे सिद्धांत इन्होंने दिए हैं, अच्छे साहित्य भी लिखे इन्होंने। इसके अलावा शहरी जीवन की शुरुआत यहीं से हुई है, लेखन कला की शुरुआत यहीं से हुई है। तो इसका जो ऑप्शन अगर आप डी देखोगे, ऑप्शन डी दिया गया है उपरोक्त सभी, ठीक है ना, यानी कि ये सभी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही, सभी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, बेबीलोन मेसोपोटामिया का महत्वपूर्ण शहर बन गया। दोबारा से क्वेश्चन रिपीट हो गया। वैसे आपको पता है 2000 ईसा पूर्व के आसपास क्या हुआ, बेबीलोन जो है एक तरीके से महत्वपूर्ण शहर बन गया था। ये दूसरा क्वेश्चन ही था मेरे ख्याल से, अब दोबारा क्वेश्चन आ गया है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 21 है मेसोपोटामिया में खेती शुरू हुई। तो देखिए दोस्तों, मेसोपोटामिया में अगर खेती की बात करें तो मेसोपोटामिया में खेती की जो शुरुआत हुई थी वो लगभग 700 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी। और आपको पता है कि मेसोपोटामिया के पूर्वोत्तर भाग में, है ना, मेसोपोटामिया के पूर्वोत्तर भाग में सबसे पहले खेती की शुरुआत 700 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व के समयकाल में शुरू हो गई थी। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 दिया गया है, मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगरों का निर्माण कांस्य युग, अर्थात दोबारा से क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। आपको पता है मेसोपोटामिया में ऑप्शन वैसे चेंज कर दिया है, क्वेश्चन सेम है, ऑप्शन चेंज कर दिया गया है। तो मेसोपोटामिया में जो प्राचीनतम नगरों का जो निर्माण है वो कांस्य युग में हुआ था, यानी कि लगभग 3000 ईसा पूर्व के आसपास मेसोपोटाम-, मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगरों का निर्माण शुरू हो गया था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 दिया गया है, श्रम विभाजन तथा विशेषीकरण विशेषता है। तो श्रम विभाजन मतलब आपको पता होगा कि जो काम का बंटवारा श्रम विभाजन है। विशेषीकरण मेरे ख्याल से होता है कि विशेष काम को करने वाले विशेष लोग हो, ठीक है। तो ये सभी कहाँ पे पाए जाते हैं, शहरी जीवन में। शहरी जीवन की ये विशेषता होती है, है ना। ऑप्शन सी इसके लिए आ, जो है वो सही उत्तर है, क्योंकि श्रम विभाजन के बिना शहरी जीवन पनप ही नहीं सकता है, है ना। क्योंकि शहरों में लोगों की अपनी अलग-अलग आवश्यकताएं होती है, अलग-अलग ज़रूरतें होती है, उनको पूरा करना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो ये दोनों ही शहरी जीवन की विशेषता है। उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस दिया गया है, मेसोपोटामिया यूनानी भाषा के कौन से दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है। तो यहाँ पे है मैसोस है, पोटेमोस दिया गया है, पर्वत दिया गया है, आकाश दिया गया है। तो आपको पता है कि मेसोपोटामिया यूनानी भाषा का शब्द है और यूनानी भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। एक तो आपका मैसोस है, ठीक है, मैसोस, और दूसरा शब्द आपका क्या था, पोटेमोस।
पोटेमोस, सही से लिखा नहीं रहे, पोटेमोस, ये दो शब्दों से मिलके बना है। मेसोपोटामिया जो शब्द है वो मैसोस, मैसोस का मतलब क्या होता है? मध्य, और पोटेमोस का मतलब क्या होता है? नदी, यानी कि मध्य नदी, नदी के बीच का जो भूभाग था उसको मेसोपोटामिया कहते हैं। तो यानी कि आपका ऑप्शन ए और बी दोनों जो होगा वो सही उत्तर होगा। इसमें ऑप्शन में दे नहीं रखा है। मेसोपोटामिया जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, मैसोस और पोटेमोस। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, मेसोपोटामिया किन किन बातों के लिए प्रसिद्ध था? तो भाई मेसोपोटामिया अपने समृद्धि के लिए प्रसिद्ध था, अपने विशाल साहित्य के लिए प्रसिद्ध था, अपने नगरों के लिए, है ना, शहरी जीवन के लिए प्रसिद्ध था। यानी कि उपरोक्त सभी सही उत्तर होगा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे क्या है, सही उत्तर है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, मेसोपोटामिया कौन सी चार सभ्यताओं का मिश्रण है? तो मेसोपोटामिया सुमेरिया, असीरिया, बेबीलोनिया और कैलेडिया, ये सभी सभ्यता का मिश्रण था। यानी कि ऑप्शन डी उपरोक्त सभी आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, शहरीकरण के लिए आवश्यक कारक, मतलब शहरी जीवन के लिए किन चीज़ों की आवश्यकता होती है आपको ये बताना है। कारक क्या है? तो शिल्प, शिल्प मतलब आप समझते हो ना, हाथों से चीज़ों का निर्माण होता है शिल्प में, शिल्प कला बोलते हैं हम इसको। व्यापार जरूरी है, उत्तम परिवहन व्यवस्था भी बहुत ज़रूरी है। यानी कि उपरोक्त सभी आपका क्या हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 28 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, मेसोपोटामिया के लोग लकड़ी, तांबा, रागा, सोना, चांदी, सीपी आदि आयात करते थे। ठीक है, इन सभी चीज़ों का आयात कहाँ से करते थे? भारत से, श्रीलंका से, ईरान से, इराक से। तो देखिए दोस्तों, भारत और श्रीलंका तो हो नहीं सकता है, इसको तो आप गलत ही कर दे, ठीक है ना, ये दोनों हो नहीं सकता है। ईरान और इराक की बात करें तो इराक तो भाई खुद मेसोपोटामिया है, तो ये भी आपका नहीं हो सकता है। यहाँ पे ऑप्शन सी आपका ईरान क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ईरान से ये चीज़ें मंगाते थे, या खाड़ी पार के बहुत सारे देश थे जैसे कि मिस्र है, तुर्की है, इन देशों से मंगाया करते थे वो। उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मेसोपोटामिया में किलाकार लिपि का विकास कब हुआ? तो देखिए दोस्तों, मेसोपोटामिया में जो किलाकार लिपि के विकास की अगर हम डेट की बात करें तो 2600 ईसा पूर्व के आसपास मेसोपोटामिया में किलाकार लिपि का विकास हो गया था। लेकिन मेसोपोटामिया वैसे लेखन कला की शुरुआत की अगर बात करें तो आपको पता होगा 3200 ईसा पूर्व में क्या हो गया था, वहाँ पे लेखन कला की शुरुआत वैसे हो गई थी, क्योंकि सबसे पुरानी जो पट्टिका है वो बत्तीस सौ ईसा पूर्व की ही है। यानी कि आपका यहाँ पे जो क्वेश्चन के हिसाब से जो ऑप्शन है वो ऑप्शन बी आपका छब्बीस सौ ईसा पूर्व में किलाकार लिपि एक तरीके से वहाँ पे विकसित हो गया था, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर तीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, मारी और बेबीलोन का उद्भव हुआ। यार बार बार वही सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। बेबीलोन और मारी का जो उद्भव है, अगर इसकी डेट की बात करें तो आपका 2000 ईसा पूर्व आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा 2000 ईसा पूर्व। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर इकतीस देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस है, मेसोपोटामिया में लेखन प्रणाली का आरंभ हुआ, यानी कि मेसोपोटामिया में lekhan kala की शुरुआत कब हुई? ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, पहले ही बता चुका हूँ इसके आंसर मैं आप लोगों को। तो मेसोपोटामिया में जो lekhan kala की जो शुरुआत हुई थी वो बत्तीस सौ ईसा पूर्व में हुई थी। और इस बात का पता कैसे लगा, तो सबसे पुरानी जो पट्टिका मिली है मेसोपोटामिया से वो बत्तीस सौ ईसा पूर्व की ही है। ठीक, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही उत्तर था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सुमेरियन भाषा के स्थान पर अक्कदी भाषा का इस्तेमाल होना शुरू हुआ। मतलब सुमेरियन पहली भाषा जो थी वो सुमेरियन या सुमेरी आप बोल सकते हो, शॉर्ट में सुमेरी भी बोलते हैं, सबसे पहली भाषा थी। उसके बाद भाषा में परिवर्तन हुआ और अक्कदी एक तरीके से प्रमुख भाषा बन गई। तो अक्कदी कब बनी, ठीक है, कब अक्कदी भाषा को अपनाया गया, ऑप्शन को देख लेते हैं हम। ऑप्शन है तेईस सौ ईसा पूर्व, चौबीस सौ ईसा पूर्व, पच्चीस सौ ईसा पूर्व या छब्बीस सौ ईसा पूर्व। तो इसका सही उत्तर होगा चौबीस सौ ईसा पूर्व, ठीक है ना, चौबीस सौ ईसा पूर्व में ये बन गया था। और उसके बाद उसके बाद आरामाइक की बात करें तो आरामाइक जो है वो चौदह सौ ईसा पूर्व में बन गया था, ठीक है ना। मतलब तीन भाषा का इस्तेमाल इतना करते थे वो। सबसे पहली भाषा थी सुमेरी, फिर अक्कदी, फिर आरामाइक। तो अक्कदी बनी थी, सुमेरी का कोई डेट नहीं है, आपको कोई डेट नहीं बताना है। जो अक्कदी है, अक्कदी लगभग आपका चौबीस सौ ईसा पूर्व में बन गया था, और जो आरामाइक है वो लगभग चौदह सौ ईसा पूर्व में बन गया था। तो ये आपका यहाँ पे ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, चौबीस सौ ईसा पूर्व आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, असीरियाई राज्य की स्थापना हुई। तो असीरियाई राज्य की स्थापना ग्यारह सौ ईसा पूर्व में हुई थी। देखिए दोस्तों, मैंने इस क्वेश्चन के आंसर को एनसीईआरटी बुक में ढूँढने की कोशिश की, बट मेरे को ऐसा ग्यारह सौ ईसा पूर्व तो कहीं लिखा हुआ दिखा नहीं, बस इस बुक में ऐसा आंसर बता रखा है तो हम इसी को मान के चल लेते हैं, ठीक। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, असुरबनी पाल का शासन रहा। तो देखिए दोस्तों, असुरबनी पाल का जो शासन काल है वो लगभग छः सौ अड़सठ से लेके, जो मैंने एनसीईआरटी बुक में जो देखा है वो मैं आपको बता रहा हूँ, छः सौ अड़सठ से लेके छः सौ सत्ताईस तक इसका शासनकाल माना जाता है। ईसा पूर्व की हम बात करें, आपको पता है ईसा पूर्व घटते क्रम में होता है, है ना। तो ईसा पूर्व की बात करें, छः सौ अड़सठ से छः सौ सत्ताईस ईसा पूर्व तक इसका शासनकाल माना जाता है। बट ऐसा इसमें कुछ ऑप्शन दे ही नहीं रखा है, ठीक है। इसमें तो आपका ऑप्शन सी मेरे हिसाब से सही बता रखा है, ऑप्शन सी को इन्होंने सही बता रखा है, तो ये ऑप्शन सी जो है वो मेरे ख्याल से डेट गलत है इसमें ऑप्शन, ठीक। तो इसको हम रहने देते हैं। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर पैंतीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, पशुचारक खाना बदोश निश्चित रूप से शहरी जीवन के लिए खतरा थे। तो पशुचारक खाना बदोश आपको पता है भाई, पशुचारक खाना बदोश वो खाना बदोश पशुचारक उन लोगों को कहा जाता है जो घुमक्कड़ टाइप के होते हैं, अपने पशुओं के चारे में एक जगह से दूसरे जगह पे घूमते रहते हैं। तो वो क्या करते थे, कई बार तो भाई क्या करते थे, गांव पर हमला बोलना इनका मतलब मुख्य उद्देश्य होता था, गांव पे हमला करके उनके सामान को लूट लेना। कई बार क्या करते थे, अपने पशुओं को पानी पिलाने के लिए नदी तालाब तक लेके जाते थे और किसानों के फसल को पूरी तरीके से क्या करते थे, बर्बाद कर दिया करते थे। इनके जो पशु है उनके पैर के जो खुर है उनके वजह से क्या होता था, उनके खुरों की वजह से, पैरों की वजह से जो भूमि है वो बंजर हो जाया करता था। बहुत सारे कारण थे जिस कारण खाना बदोश पशुचारक शहरी जीवन के लिए खतरा थे। हम यहाँ पे ऑप्शन को पढ़ लेते हैं। ऑप्शन दे रखा है कि कई बार इनके किसानों से झगड़े हो जाते थे, बिल्कुल सही है। कई बार इनकी भेड़ बकरियाँ किसानों के खेतों को बर्बाद कर देती थी। ऑप्शन सी है, कई बार ये खाना बदोश किसानों के गाँव पर हमला करके उनके धन को लूट लिया करते थे। यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ पे क्या है, सही उत्तर है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस दिया गया है, मेसोपोटामिया में शहरीकरण की आवश्यक दशाएं कौन कौन सी थी? मतलब कि वही पॉइंट पूछ रहा है कि किन दशाओं के कारण वहाँ पे शहरी जीवन की शुरुआत हुई थी। तो उत्पादक खेती, मतलब अच्छी खेती होती थी, जल परिवहन था, परिवहन जैसे फरात नदी की आप बात कर लो, उसके माध्यम से परिवहन हो जाया करता था, ठीक है। उसके बाद है मुद्रा प्रचलन, मतलब वहाँ पे मुद्रा का भी प्रचलन था। यानी कि ऑप्शन डी उपरोक्त सभी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सैंतीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, कौन सी संस्थाएं राजा की पहल पर निर्भर करती है? तो भाई राजा की पहल पर निर्भर करने वाली संस्थाएं है, व्यापार हो गया, मुद्रा निर्माण हो गया, आयात निर्यात, ये सभी राजा मतलब राजा के ऊपर ही निर्भर करता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका सही उत्तर हो जाएगा इसमें भी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मेसोपोटामिया की खुदाई में कौन से ऐतिहासिक स्रोत मिले हैं? तो भाई खुदाई के दौरान आपको क्या मिलेगा? इमारतें मिल सकती है, मूर्तियाँ, औजार, लिखित दस्तावेज भी मिल सकते हैं आपको ज़मीन के नीचे से, सब ये सारी चीज़ें मिल सकती है। यानी कि ऑप्शन डी उपरोक्त सभी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है हमारा, कहाँ चला गया? हाँ आ गया जी, ये देखो क्वेश्चन नंबर उनतालीस दिया गया हमारा, जिगुरल, ठीक है। जिगुरल एक दे, देव मंदिर को कहते हैं जिसका शाब्दिक अर्थ है, ठीक है। जिगुरल का मतलब एक तरीके से आपको मतलब बताना है कि क्या है, ठीक। तो जिगुरल का अर्थ होता है स्वर्ग की पहाड़ी, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा, स्वर्ग की पहाड़ी। उसके बाद हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, मेसोपोटामिया सभ्यता की विश्व को क्या then है, मतलब क्या कुछ इन्होंने हमें दिया है। ऑप्शन को पढ़ लेते हैं भाई। चाक का प्रयोग, चाक आप समझते हैं ना क्या होता है, चाक यानी कि मेरे ख्याल से यहाँ पे चकिया की बात की जा रही है जिससे मिट्टी का बर्तन बनाया जाता है। चाक, शीशे के शीशे के बर्तन, सिंचाई के लिए नहरें, चार पहाड़ी वाली गाड़ियों का रथ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर हम बात करें तो भाई इसका उपरोक्त सभी ये सारी चीज़ें इन्होंने दी है, उपरोक्त सभी। वैसे ऑप्शन में तो दे नहीं रखा है, उपरोक्त सभी ऑप्शन आपका दिया होगा, और कहीं भी उपरोक्त सभी अगर किसी क्वेश्चन का आंसर होगा तो वहाँ पे ऑप्शन डी में उपरोक्त सभी जरूर दिया होगा, इसमें नहीं दे रखा है, यानी कि सारी चीज़ें वहाँ के लोगों ने हमें दिया है, ठीक। तो गाइस ये कुल मिला के चालीस MCQ क्वेश्चन थे जो मैंने आपको समझा दिया है। इसके अलावा आपको इस चैप्टर के चालीस इंपॉर्टेंट जो MCQ क्वेश्चन है उसकी दो और वीडियो पहले ही, काफ़ी पहले ही मैंने अपलोड कर दिया था, तो उन वीडियोस को भी देख ले, चैप्टर की वीडियोस को देखिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा यार शेयर करो। बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, वीडियोस अपलोड करता हूँ, आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हो तो यार वीडियो को शेयर कर दो अपने दोस्तों के ग्रुप में, स्टेटस पे लगा दो, स्कूल के ग्रुप में डाल दो, जहाँ हो सके कर दो, बस शेयर कर दो। आप लोग सपोर्ट करो, सपोर्ट बना के रखोगे, मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा वीडियोस बना के अपलोड करता रहूँगा, ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।